विजनौर से हैं, शशी जी स्वागत है आपका जी मैदम जी नमस्कार मैं जैहिन, शशी जी आपका स्वागत है शर ये पूछना था, मैंने पहले भी आपका पूछा का देख बोच्टी के लिए तो आठ साल की है, नवर में चल रही है तो इसे खाकते हैं ऐसे करती है और बैसे खाकती है, खाने का टेमपर जटा करती है तो आपका थीक है एक घर एक नस्का उसे देख देख लें बच्ची को, चोटी बच्ची है यह जो मेथी का दाना तो आप जानते ही मेथी, साबुट जो होती है, इसको पौडर बना लें और एक चुटकी यह दो चुटकी मेथी का पौडर, एक गिलास पानी में उबाले और उसमें एक चुटकी या आदा चुटकी, खाने का सोड़ा में लाकते है तो इसको मिक्स करके गरम पानी में और पच्ची से कहें इसे चाय की तरह पी ले थोड़ा गरम हो जो उसको पी सगे रोजाना एक बार पिला दिया करें मुम्किन है के बच्चे को फाइदा होना मुम्किन है रामपुर से जुड़ गए है अगले कॉलर स्वागत है आपका अगरिख जी नमस्कार सर आपका नाम क्या है तुरेंदर कुमार जी आपका सवाल मेरी मीचेश को एक्चिलिव में सुकी खारिश आइब हो जागा है आपका छुली खुजली कह रहे है लाइब हो हाई अचा देखिये कैशनक मैं जो आटी ना अल्सी तो सभी जानते है यु पी वाले चाहरामपूर के हो चाहे बुलंसेर के हो ऐसी तो सभी जानते हैं Idसी को runsी खरीदे और उसे साफ कर लें कि कि अंकर अंकर बहुत मिला जिते हैं दो तीन सो गिराम अलसी ले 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 हलका सा भून कर पौडर बना ले ठीक है अब आपको क्या करना है काफी काफी ज्यादा मर्ज है उनको रोग ज्यादा है ये अलसी का पौडर बना कर रखे हलका सा भून कर ज्यादा नहीं भूना और एक आता है नमक जैतून नमक जैतून ये असली नमक लें जो देखने में नमक जैसा होता है लेकिन नमकी नहीं होता एक चुटकी नमक जैतून और एक चुटकी खाने का सोड़ा जो आपके किचन में मौजूद ही रहता है ये दो गिलास पानी में मिलाकर मिक खास चमज ये एक चमज अलशी हैं और ये पानी जो नमक honor और ये खाने का सोड़े का पानी है ये लाझ फिलस पिला दए एक बार पिलाना काफी होता था किसी तो दो भार भी लगता ह बसे एक बार दिया करें आपकी पत्सट्रींगी वह फाइदा होने मुप कि दिल्ली से नेहा जी जुड़ गई है जी मैम स्वागत है आपका है कि अच्छा ठीक है कि इस तरह का रोग होता है उन में पाई रिया कहलाता है और उन में खून की कमी होती है टो एक तो मल्टी वीटामिस रोजणा एक ले लिया करें से लिया रिया ऐया लिया करें काफी इच्छा होता यह अर है कि यह है कि जी खाने का सोड़ा है एक चुटकी लें और अपनी हटेली पे रख लें और ये राई का यानि सर्सों का तेल है एक या दो ड्रॉप इसमें ऐसे मिक्स करें और ऐसे अपने दातों पर ऐसे रप करें मालिश करते रहें हलके हलके ऐसे लेकर और जो गंदगी आए तो वो आप जो लार आती है उसे ऐस मूल लटका के थूख सकते हैं ये रोजाना एक बार रात को सोते समय किया करें और याद रखें कि कुल्ला नहीं करना आप थूख कितना भी दें लार को लेकिन कुल्ला किये बगएर आप सो जाएं ये आप कुछ दिन करेंगे तो आपको फाइदा होना उमकिन है जी महराश चाहिन मैं आजिर हूं बताई किया सवाल है? असलाम अलेकुम. असलाम अलेकुम हाकिन सहाफ. वाले इसलाम. हाकिन सहाफ, दरसल मेरे चार सवाल थे अपने अब्बू के लिए. और मैं सवाल पूछने से पहले अपसे बताना चाहती हूं कि मैं आपकी दो दवाए अपने अ और गुडलन के पत्य उन्हें नहार मुँ देना है. और उसके साथ दो चुटकी नमख जयतुन एक गलास पानी पानी में और उसके ऊपर और दो गلاस पानी देना है. तो मैंने ये 12-13 दन तक के ये ओखुराक उनी दी है. तो मैं जानना चाहती हूँ हकीम साब, जैसे अब हम कैसे पता करें किट्नी की पत्रिय है वो बहार आ गई है, या किट्नी मेई है, हमें कोई जाज़ पगिरे करवानी चाहिए, क्या करवाना चाहिए, इसके लिए committed बताए हकीम साब, यह बता ही तकलीफ गई उनकी है अभी हलो तकलीफ उनकी खतम हो गई या अभी वजूद है यह अपने मुझे एक नुद्गा बताया है कि आरसी भून करके दो चुटकी नमक जैतुन पानी में एक ग्रस पानी में लगातार कितने दिन देना है और लगातार कितने देना है कि अरु जी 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 मैं सुन रहा हूँ आप बताईए हाँ लगाता है मुझे कितने दिन देना है ये नुस्का हकीम साब और ये परिशानी से हमारे अबू क्या हमेशा के लिए रोगमुक्त हो सकते हैं और जैसे उनके डॉक्तर उने गोली भी देते हैं तो उन्होंने बहुत दवाय खाई है हकीम साब तो अबू गोली से परेज कर रहे है तो मैं आपसे जानना चाहती हूं कि क्या वो गोली से भी मतलब उन्हें आगे लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी या पड़े उन्हें हमे परेज के परेज के लिए नमख जैतुन निम्भू के साथ देना है तो मैंने पहले निम्भू के साथ और दो ग्लास पानी उपर से वह तीन महीं ने दिया है हकीम साब रूब ठीक है और चौथा सवाल मेरा हकीम साब के जो है तो उनके पैर में और हाथ में दर्द है और कमर में तो मैं उन्हें गौंसिया तो दे रही हूं हकीम साब लेकिन जैसे अब उनकी गौंसिया की खुड़ाक 10-15 दिन की रह गई है लेकिन जो हाथ जो हैंका उपर में उट पाता है हक किम साथ और कमर में भी थोड़ा दर्द है, तो मैं अब आप से जानना चाहती है, किम साथ किया अब मुझे बांसिया आप और उन्हें देना चाहिए या और ये जो समस्या है उनकी दर्द की तो ये इस वज़ा से है किम साथ के उन्हें ब्रेंग का अटेक आया था अचा कुछ फाइदा है दर्द में उनको? अलो? शाहिन कुछ फाइदा है, दर्द में फाइदा लगता है? अब पूरा फाइदा होना मुमकिन है, इतनी तवज्जो से आप दवा दे रहे हैं अचा बच्छे देखो, किड्नी में पत्री है के नहीं है? इसके दो तरीके हैं, एक तो ये तकलीफ चली जानी चाहिए, उनको तकलीफ पहले थी ही नहीं तो फिर उसके लिए आपको सनोग्राफिक रानी पड़ सकती है और कोई बुरी बात नहीं है अगर आप अपनी तसली के लिए सनोग्राफिक करा लें वैसे उस नुसके से आपको फाइदा हो जाता है अच्छा अगर आप नमक जेतुन दे रहे हैं तो तीन तीन डूकों के लिए तीन तीन तरीके से देने की ज़रूरत नहीं है नमक जेतुन दो चुटकी एक दिन में बस पहुँचना चाहिए, नुसका कोई भी हो उसके अलावा अगर अलसी है साथ में तो अलसी साथ में खिला दे हूँ लेकिन अलसी के साथ अलग और इसके साथ अलग नहीं दे सकते दूसरा ही कि अगर आपने नीबू पानी, वो जेतुन के नमक के पानी में नीबू नहीं मिलाया तो ये गलत किया उसमें निवू मिला कर देना चाहिए ताके पत्री गूलर के पत्ते वाले नस्खे में तो जादा काम करता है मेरी दौा है कि उनकी पत्री निकल गई हो होनी चाहिए क्योंकि ये दुनिया के अच्छे नस्खों में माना जाता है और फिर आप जैसी बेटी दौा करेगी और हम भी दौा करेंगे तो उनको फाइदा होना चाहिए और लेकि ये सब चीजे जाच से ही पता चलेंगी लेकिन अगर पैर पर सूजन अभी भी है या दिखती है या लगती है ये दो चीजे अलग होती है सूजन का मतलब है हम अगर पैर पर ऐसे उली गाड़ है उसकी गोश्ट के उसमें और ऐसे छोड़ें तो अगर गड़ा रह जाता है तो सूजन है और एकदम उपर को आ जाती है गोश्ट तो सूजन नही है बार पैरों पर सूजन अच्छा नही है दर्द के साथ साथ चली जानी चाहिए अलसी का नुसका लंबे अर्से तक भी ले सकते है लेकिन बगएर जाच के हम कोई कह नहीं सकते कि इतने वसूख से इतने जिम्मदारी से कि उनको वो निकल चुका है जाच में तो आपको लिक करी दे देता है कि उनको फाइदा होता है और ये अच्छे नुसके में बताता हूँ दावा कुछ नहीं करता इस से लोगों को फाइदा होते हुए देखा गया है दूआ भी करेंगा आप भी दूआ करें नुसका देते रहें और मजबूत हो जानी चाहिए उनकी किड्नी अच्छे हकीम साब इन्होंने कहा है कि यूरिन में स्मेल आती है हाँ देखे कुछ पिशाब इनका रुक कर आता है सड़ कर आता है इंफेक्शन है इंफेक्शन चला जाना चाहिए था अभी तक क्या वज़ा है क्यों नहीं जाता है किड्नी की गंदगी टेस्ट होती है किड्नी का फंक्शन टेस्ट होता है किड्नी की तंदृस्ती टेस्ट होती है वो सब जाच करा कर ही पता चलता है देरादून से हैं कावेरी जी स्वागत है आपका नमस्त पेज़िया जी नमस्त आखिन जी तर कैसे हैं आप स्वागत ने कावेरी जी का से कैसे हैं बहुत दिनों बात बात दोई कि मेरा खोफ लग न portray ने था बहुत दिन बात वाख़ी बात हो रही है आप से आप ठीक है जी आप bon आप ठीक हैं कल तो आपकी आवाद में बहुत वीक्निस लगरी थी, पूछने की जुरत में कि आप कल ठीक नहीं थे, मैंने प्रोग्राम सुना था, और कॉल लगाने की कोशिश की पर लगी नहीं, आज आप ठीक हैं, बेटर हैं, हाँ मैं गाउं से होकर आया हूँ, बड़ा स आपकी आवाज इसको वहीं फिल्टर कर देती है। कि आपकी आवाज में वह आजा civ सांट हो कि बस मनशुच हो जाता है, वह वह बहुत ससल्ली होतीं है, इतने ज्यादा पीस्फुल काउन रहती हैं आपकी आउज बहुत अच्छी लगती है, बहुत शांटी से बताते हैं बहुत वैलांस के साथ कि ये तो एक अलग ही और सभी तारीफ करते हैं, आज मैंने सोनी का भी रिमाउस तना था सुबह, लेकिन मेरी कॉल नहीं लगी थी, तो तच में आप प्रशंसा के पात रहें, इसनी प्रशंसा कीड है, उपनी थोडी है, क्योंकि शायद आफ रग के करीब हैं, ये भी कह सती हूं, आपका औरा बता है, तेस का, लेकिन समय निकल जाए, इससे पहले मैं ये कहना चाहूं ही, कि मेरे हज़में को कीड़ए को में बच्पन से नजला था, मैं इतनी खुछ हूं, कि उनको खुनी बवासी और बच्पन से नजला दोनों में फाइदा हुआ है, वन एंड़ हाफ मन्से मैंने उनको प्रिखुरी कंडिक्शन हो जाती है, अब बहुत वाइदा है, 50 more than 50% बहुत अच्छा फील कर रहे हैं, और खुनी बवासी में खुन आना बंद हो गया है, जो आपने कछ्था सपेज अलसी लाजवंती और गॉन मरिंगा बताया था, वो मैंने बना के दिया, तो उससे बहुत अराम है, बहुत अच्छा फील कर रहे हैं, इवन जातून का सिर्था भी में उनको दे रही हूँ, और साथ में गौन मरिंगा तो पड़ा है नुस्के में गौन्स्या भी दे रही है, उनकी बाडी में कंचाही दर्द रहता है जैसे, तो सभी में वाइदा हो रहा है है ओवर और ऐल, सेकिंड़ी मेरे बेटो को मेरे अवाश दा रही है आउप तर बहुत अच्छी आुरही है, बहुत प्यारी है rotate эфф focus शिकायट हो गही थी उसको भी बहुत आराम है ग्लाइन कोपरेशन बता जिया था उसको भी बहुत आराम है साथ में वेट के लिए वो ले रहा है पहले से कम है वेट पहलने जाता है और थर्डी मुझे कितने फायदे ही नहीं बहुत सारी चार प्रॉब्लम की यूटी आई इंसेक्शन था दो साल से और यूटी आई इंसेक्शन की वज़े से मुझे छे मही में 2021 में फीवर रहा कंटिनस्ली और मुझे समझी नहीं आया कि ये फीवर है क्यों सारे टेस्ट करा लिए टाइसाइड और ये सब कुज़गत रहर उपे लगाए थे टेस्ट में फिर पदा चला सी यूटी आई इंसेक्शन है और उसकी वेसे फीवर आ रहा है इवन कंटि में भी मुझे शे मी में रहा और इस साल भी मार्स तक रहा अप्रिल में से मैंने आपका नुस्का चूर किया मुझे पदा ही नहीं था आप टेवी पर आते हैं मेरे जूरे में बताया था यूटी आई की यूटी आई वारा दुसका आप जरा सा बता दें बहुत सारी महिलाएं सुन रही हैं उनको अक्सर पाब्लम रहती है तो उसे जरा दोरा दें ताके दूसरी महिलां को भी फाइदा हो सके जी मैंने आपने मेरे को बताई थी अल्ची का पाउडर गूंके और उसमें नमस जैतून एक चुटकी पानी में डालकर वही लिया मैंने उसी जिसे इतना अराम हुआ सार मेरी सर में कुझ लिए होई थी वो भी चली गई और यूटी आई इंफेक्शन में यूरिन अभी भ जोड़ा सा कलर डर्टी है बट बहुत सारा फाइदा इतना अराम है पेट में हल्का पन लगता है और उसे बहुत अराम हो रहा है मुझे जो प्राब्लम थी फीवर आना बिल्कुल बंद हो गया से जी जी ये इंफेक्शन हो गया सार मुझे कंटी में अल्सी और एक चुट जोड़ा अराम थी पर्यार में इतना तरहां हो उसमें इतना आराम है एक ये जोड़ा पर जा सकती हूं पहले हुरा मेरा बीच परशन पर इस टक हो गया था इतना अराम है मुझे गौंसिया खाने से अल्सी के साथ और जैतुनता फिर्का भी ले रही हूँ लेकि इसका में कि आप से बताना चाहूँगी कि जयतुन का सिर्का शुरू में क्योंकि हम लेचन नी खाते हैं, तो हला कि मैंने अब स्टार्ट कर दिया है, दवाई में डाल का, शुरू में मैंने प्योड लिया ऐसे ही, तो मेरी तलब होना चाहिए कि वह बहुत कम होगी, इवन मेरे बेटे सब्कार शुरू में अंदुIP कि जयतुन का सिर्का शुरू अटब्र, में जयतुन का सिर्का शुरू शुरू नई गाल लेकि महाँ सुन्धि, इस ने चर्फ बहुता है, एक रही चुरू आवजा थाओ-टे, जयतुन का सिर्काश में पूंहा बहुत importantes और आदूंसे भी य प्रवाल के ले रही थी और गोल मरिंगा भी ले रही हूं बालों की वेजे से बालों का वॉल्यूम बहुत अच्छा हो गया इविन मेरी मेरी मेड भी तोकती है कि आपके बाल तो मांग दिखती थी अब भी दिखती है तो इसने सारे मुझे फीडबाग है कि मैं क्या बताऊं क्या बताऊं और भी बहुत चोटी-चोटी प्रॉब्लम स्वाल वही है अब उन्हें तीन क्वेश्चन है वह मैं पूछ लोगा है समय हो तो जी जी एक तो इस है कि जो इस्प्लीन होती है न मेरे बेटे कुछ प्रॉब्लम महसूस करता है जहां पे इस्प्लीन होती है लग जगा लेफ साइड है अगर बेटे कुछ प्रॉब्लम महसूस करता है ऐसा क्यों है क्या हो सकता है इसका और कल्मी शोरा के क्या काम में आता है एक बार आपने किसी को बताया था एक चुटकी तो वह यह धाना चाहूंगी और भी कोशनल बटाज नहीं क्योंकि बहुत सारे होंगे बहुत सारे लोग आप से मिलने के लिए आफिर होंगे sorry to taste time so much please बहुत धन्यवाद आपकी बातचीत से तो मैं शुरू से पहली कौल से बहुत impressed रहा और आज तो आपने हदी कर दी कहां से जिकर करें और कहां तमाम करें तुम्हारी बात को हम किस तरहां से आहम करें क क्यांदाज है आपकी बात करने का एक लफ उतर जाता है दिमाग में वक्त बहुत कम है इसलिए कम बात करूँआ था मुझे सवाल इनकी याद दिलाए जी कलमी शोरा किस कम आता है कलमी शोरा निस्खों के साथ इस्तिमाल आता है छे साथ चीजों के साथ दिए ये कलमी शोरा एक चुटकी धनिया आदा चम्मच और जीरा दो गिराम और एक आती है एक आती है उसे कहते हैं एक आती है सौफ वो दो चम्मच इसे उबाल कर पिया जाए तो पेट की समस्चाएं हल होती है और क्या सवाल है बेटे को लेके हैं लेट साइट पसलियों के नीचे थोड़ा प्रॉब्लम महसूस करते हैं इस तरफ होती है और कभी हमारा लीवर मतासिर होता है इंप्रेस होता है तो हमारे लीवर का एक हिस्सा इस तरफ को होता है बाकि पूरा लीवर इधर होता है इस प्लीन इधर होती है अगर लीवर में सूजा ना जाय तो वह यह हिस्सा स्प्रीड सूच जाती है और पिर अच्छे से काम नहीं करती तिली जिसे कहते हैं तो इसके लिए वह आप दे सकते हैं नमक सेतुन और दे ही रहे हैं तो धीरे धीरे वो अपनी जगा पर आना बैठा रहे, नहीं तो यहां एक हलकी सी तकलीफ रहती है, बच्चे का लीवर भी मुतासिर हो सकता है, तो यह आप उने देते रहें, उनको फाइदा मुम्किन है.